दर्शक भी नमस्कार, मैं हूँ आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और आपका प्रिय YouTube channel Astrologer Expert में आपका स्वागत है। आज हम पुनः आपके सामने एक विधित उपाय लेकर उपस्थित हुए हैं। आज हम बात करेंगे कि तुलसी का पूजन किस प्रकार करना चाहिए। अब कुछ दिन के बाद चौमास आरंभ होने वाला है। जो चौमास के समय, ये चार मास के समय तुलसी के पेड़ में दीपक जलाने से और तुलसी पूजन करने से अनंत कोटि फल प्राप्त होता है। यह हमारे धर्मशास्त्र में वर्णित है। विशेषकर विष्णु जी का सेवा और तुलसी का सेवा ये चार मास में विशेष फलदायक माना गया है। कोई भी धर्मशास्त्र अथवा किसी भी पूजा से बढ़कर ये चौमास में किया हुआ कर्म भगवान विष्णु के लिए अगर आप करेंगे तो उसके अनंत कोटि फल आपको प्राप्त होगा। तो तुलसी पूजन करते समय कुछ विशेष सावधानियां भी है जिसे हमें पालन करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम केवल पूजन करने से ही हमें उसका फल प्राप्त होता है, कई नियम होते हैं। उस नियम को अगर आप छोड़ेंगे तो हमारे किया हुआ पूजा का प्रभाव भी हमें कम प्राप्त होगा, जिससे हमारे पूजन करने का लाभ हमें अधिक प्राप्त नहीं हो पाएगा। तो इसलिए सुनिए सर्वप्रथम क्या नियम आपको पालन करना होता है। सर्वप्रथम तुलसी पूजन करने के लिए तुलसी के पेड़ के पेड़ में कम से कम बारह पत्ते अवश्य होना चाहिए। जब तुलसी के पेड़ में बारह पत्ते होते हैं तो वहां साक्षात भगवान विष्णु का वास और मां लक्ष्मी का वास होता है, जिसमें तैंतीस कोटि देवी देवताओं का प्रभाव माना जाता है। इसलिए जिस तुलसी के पेड़ में आप पूजन कर रहे हैं उस पेड़ के ऊपर बारह पत्ते अवश्य होना चाहिए। वैसे तुलसी का पेड़ होना भी काफ़ी माना जाता है, परंतु अगर तैंतीस कोटि देवताओं को प्रसन्न करने की विधि अगर आप देखेंगे तो उसमें बारह पत्ते अवश्य होना चाहिए। आप वो तस्वीर लाके किसी भी स्टील के बर्तन में अथवा प्लास्टिक के गमले में नहीं लगाना चाहिए। उनको या तो मिट्टी के गमले में लगा सकते हैं और या फिर जमीन में आप किसी क्यारी वगैरह में आप उसको लगा सकते हैं। तुलसी लगाने के लिए विशेषकर मकान के पूर्व दिशा में ईशान कोण में तुलसी लगाने से शुद्धता प्रवेश होता है। और अगर ईशान कोण में तुलसी लगाते हैं तो प्रातः समय सूर्य निकलते समय जो तुलसी के ऊपर सूर्य पड़ेगा उसके परछाई आपके घर में अगर पड़ता है तो आपको उसका प्रभाव घर के अंदर अधिक रहेगा और घर में जो भी नकारात्मक चीज उत्पन्न है वो सब नष्ट करता है। इसलिए तुलसी लगाते समय सदैव पूर्व ईशान कोण में ही आपको लगाना है।
पूजा करते समय तुलसी में आप कलावा बांधें। कलावा ध्यान रहे कि टाइट करके नहीं बांधना है, हल्का तरीके से कवच बना के आपको बांधना है। कलावा बांधें और फूल, अक्षता, चावल इत्यादि से उनका पूजन करें और कुछ मिश्री का भोग लगाएं, दीपक जलाएं। ध्यान रहे तुलसी में घी का ही दीपक जलता है और धूपबत्ती आप जला सकते हैं। अगरबत्ती नहीं जलाए तो आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। ध्यान रहे तुलसी के पेड़ के नीचे अथवा तुलसी के पेड़ के आसपास में धूपबत्ती के ऊपर रख के कपूर नहीं जलाना चाहिए। धूपबत्ती के ऊपर कपूर रख के नहीं जलाएंगे और केवल धूपबत्ती और दीपक वहां जलाएंगे और बैठकर विष्णु चालीसा चालीसा अथवा तुलसी चालीसा का पारण कर सकते हैं, विष्णु पुराण कर सकते हैं। और किसी को संतान संबंधी कोई भी बाधाएं हैं वो बैठ के हरिवंश पुराण का पाठ भी कर सकते हैं, जिससे जो भी जीवन में कमियां हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है कि 12 पत्ते से अधिक होने पर प्रत्यक्ष 33 कोटि देवी देवता का प्रभाव उस पेड़ के ऊपर होता है। इसलिए अगर उसमें बैठकर कोई भी कामना से आप कोई चीज़ सुनाएंगे तो अवश्य पूर्ण होगा। तुलसी की पूजा करते समय अगर ठाकुर जी भी रख सकते हैं साथ में, तो ठाकुर जी को रख के भी पूजा कर सकते हैं आप। ध्यान रहे तुलसी के पेड़ के नीचे शिवलिंग नहीं रखना चाहिए। मैं माता बहनों को समझाता भी हूँ और मैं कई जगह देखता हूँ कि तुलसी के नीचे शिवलिंग रखा जाता है, वो शिवलिंग वहाँ नहीं रखना चाहिए। वहाँ केवल आप शालिग्राम जी जरूर रख सकते हैं, इसके अलावा वहाँ और किसी भी मूर्ति को नहीं रखना चाहिए। दीपक जलाएं, उसके बाद आप आरती भी कर सकते हैं और आरती नहीं कर सकते हैं तो धूप दीप नैवेद्य अर्पण करने के बाद प्रार्थना करें, हे प्रभु हमारे घर में जो भी व्यवधान हैं उसे हरण करें, जो भी हमारे मनोरथ है वो शीघ्र पूर्ण, पूर्ण करें, विश्व की कल्याण करें। ध्यान रहे जब आप अन्य किसी के कामना करते हैं तो परमात्मा आपका भी कामना पूर्ण करते हैं। इसलिए पूजा करते समय किसी की भी लिए भी अहित की कामना नहीं करेंगे, सबके लिए शुद्ध कामना और अपने मनोरथ वहाँ जरूर रखेंगे। इस तरह से नित्य तुलसी के पूजा करने से, तुलसी इसी स्थान पर रखने से हमारे घर में कभी भी किसी प्रकार के व्यवधान नहीं, नहीं आएगा और नहीं किसी प्रकार की कोई समस्या घर में निकल पड़ेंगी। इसलिए इसी तरीके से आप पूजन करेंगे तो आपको सभी मनोरथ शीघ्र पूर्ण होगा। हस्त मित्र आज कितना ही। क्या समस्या है आपके जीवन में, आप निसंकोच होकर हमें कमेंट्स में जाके कमेंट्स कर सकते हैं, या फिर अगर आप हमारे से संपर्क में आना चाहते हैं तो उसके हमारे संपर्क सूत्र है double eight double nine double zero double seven और फाइव जीरो। क्या समस्या है निश्चित होकर आप फ़ोन करें। हमारे अगर परामर्श शुल्क आप सेंड करना चाहते हैं तो इसी नंबर पे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम अथवा सोशल नेटवर्क से अन्य नेटवर्क से आप हमें इसमें दक्षिणा सेंड कर सकते हैं। फ़ोन करने के लिए समय शाम को सात से लेकर नौ के बीच में आप संपर्क करेंगे। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और मित्र पर वीडियो शेयर करना ना भूले। और अगर आप शेयर करेंगे तो हो सकता है किसी मित्र का लाभ हो, जिससे उसका किया हुआ कर्म का पुण्य का फल आपको भी प्राप्त हो रही हो।